जय हिंद। आज की इस वीडियो में chandrayaan 3 से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू करेंगे। पहला प्रश्न है, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला भारत का स्थान है। देखिए राइट आंसर है इसका पहला। देखिए चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला भारत जो है पहला स्थान है भारत का। नेक्स्ट है, mission chandrayaan 3 के रोवर का क्या नाम है? देखिए जो mission chandrayaan 3 है इसके रोवर का जो नाम है वो है प्रज्ञान। ठीक है, mission chandrayaan 3 के रोवर का क्या नाम है? तो ऑप्शन नंबर सी प्रज्ञान। देखिएगा ये है chandrayaan 3 का रोवर, ये जो आपको दिख रहा है ये क्या है, chandrayaan 3 का रोवर है। ठीक है, नेक्स्ट है, mission chandrayaan 3 को लॉन्च करने में कितना खर्च आया? देखिए जो mission chandrayaan 3 था इसे लॉन्च करने में कुल 615 करोड़ रुपए का खर्च आया। ऑप्शन नंबर बी 615 करोड़ रुपए का खर्च आया। बात करें हम लोग चंद्रयान 1 की, तो देखिए चंद्रयान 1 को 386 करोड़ की बजट में बनाया गया था। इसके बाद है चंद्रयान 2, तो देखिए चंद्रयान 2 कितने में बना था, 978 करोड़ में बना था। और chandrayaan 3 जो है वो 615 करोड़ में बना है। ठीक है, नेक्स्ट है, mission chandrayaan 3 को कब लॉन्च किया गया? देखिए जो mission chandrayaan 3 था इसे 14 जुलाई को लॉन्च किया गया। नेक्स्ट है, mission chandrayaan 3 के लैंडर का क्या नाम है? तो देखिए mission chandrayaan 3 का जो लैंडर है इसका नाम vikram lander है। आइए देखते हैं कहाँ पर होता है vikram lander. देखिए vikram lander ये दिख रहा है, ये क्या है, vikram lander है। ठीक है, तो chandrayaan 3 के जो लैंडर का नाम है वो vikram lander है। ये काम क्या है इसका? तो चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग करना। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग करने का काम कौन करता है? vikram lander. नेक्स्ट है, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग कौन करेगा? तो अभी मैंने बताया कौन करेगा, vikram lander. देखिए जो vikram lander है ये चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर क्या करेगा, सॉफ्ट लैंडिंग करेगा। ठीक है, नेक्स्ट है, mission chandrayaan 3 भारत का कौन सा मिशन है? तो मिशन चंद्रयान जो 3 है वो भारत का तीसरा मिशन है। इससे पहले हमने चंद्रयान 1 भेजा था और चंद्रयान 2 भेजा था। नेक्स्ट है, chandrayaan 3 चंद्रमा के सतह पर कब लैंड करेगा? तो देखिए chandrayaan 3 जो था वो चंद्रमा के सतह पर 23 अगस्त को लैंड किया। ठीक है, 23 अगस्त को chandrayaan 3 जो था वो चंद्रमा के सतह पर लैंड किया। नेक्स्ट है, वर्तमान समय में इसरो के अध्यक्ष कौन है? तो राइट आंसर है एस सोमनाथ। देखिएगा ये हैं एस सोमनाथ जो कि वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट है, mission chandrayaan 3 का नेतृत्व किसने किया था? देखिए mission chandrayaan 3 जो था इसका नेतृत्व करने वाली हैं सी रितु करिधाल। ये देखिए ये हैं सी रितु करिधाल, इन्होंने chandrayaan 3 का नेतृत्व किया। अगला देखिएगा, chandrayaan 3 का लैंडर चंद्रमा की धरातल पर जिस स्थान पर उतरा उस स्थान का क्या नाम रखा गया है? तो राइट आंसर है, देखिए उस स्थान को शिव शक्ति पॉइंट नाम रख दिया गया है। क्या नाम रख दिया गया है? तो याद रखिएगा शिव शक्ति पॉइंट नाम रख दिया गया है, जहां पर chandrayaan 3 का लैंडर चंद्रमा की धरातल पर उतरा उसका नाम। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसरो के चंद्रयान mission chandrayaan 3 के चंद्रमा पर लैंड करने की तारीख 23 अगस्त को किस दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? ए भारत यान दिवस, बी भारत विज्ञान दिवस, सी राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस या फिर डी राष्ट्रीय वैमानिकी दिवस। इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you.